Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप अपने सपने में अपने पति को देखते हैं तो उसका क्या अर्थ होता है। सपने हम सभी लोग देखते हैं, लेकिन कुछ सपने ऐसे होते हैं जो हमेशा हमें याद रह जाते हैं। वैसे तो हम ज़्यादातर सपने भूल जाते हैं और वह सच भी नहीं होते, लेकिन कुछ सपने ऐसे आते हैं जो कि हमें आगे आने वाले भविष्य में जो भी घटना घटित होने वाली होती है उसके बारे में हमें संकेत देते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो शब्दों पर ध्यान नहीं देते, वह जानबूझकर उस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार ऐसा मान्यता है कि सपने हमारे भविष्य में क्या होने वाला है वह हमें पहले से ही संकेत देते हैं। तो सपने एक तरीके से गुत्थी है जो कि अभी तक सुलझी नहीं है, चाहे वह साइंस में हो या फिर किसी भी दूसरे अगर हम हिसाब से देखें उसको तो। तो कैसा होगा अगर आप अपने पति को सपने में देखते हैं तो? जी हाँ, इसको एक तरीके से हम देखें तो यह शुभ संकेत माना जाता है। इसका मतलब यह होता है कि आपके पति और आपके बीच के संबंध और मजबूत होने वाले हैं और आपके जीवन में नई खुशियां आने वाली हैं। यानी कि स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में पति देखना एक शुभ स्वप्न माना गया है। अगर आप अपने पति को सपने में इस प्रकार देखते हैं कि आप अपने पति से लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं तो उससे भी मत घबराइए। उसका अर्थ यह होता है कि आपके बीच की जो बॉन्डिंग है वह और ज़्यादा मजबूत होने वाली है। अगर आप अपने सपने में अपने पति को काफ़ी बीमार देखते हैं तो वह सपना भी एक तरीके से शुभ माना गया है। इसका अर्थ होता है कि जो भी अला बला थी वह टल गई है और आपके पति का स्वास्थ्य आगे आने वाले वक्त में अच्छा ही रहेगा। अगर आप अपने पति को सपने में कुछ इस प्रकार देखते हैं कि वह बहुत खुश हैं और बहुत ज़्यादा मोटे हैं तो यह सपना बुरा होता है। इसका अर्थ होता है कि शीघ्र ही आगे आने वाले भविष्य में आपकी पति की तबीयत थोड़ी खराब हो सकती है। अगर आप अपने सपने में अपने पति को देखते हैं कि वह किसी भी प्रकार से दुखी हैं तो इससे भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दुख जो आपके पति को आने वाला था वह आपके सपने में पहले ही आ चुका है और वह आगे आने वाले वक्त में किसी भी प्रकार से दुखी नहीं रहेंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।